हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरधालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे यहां पर पूछ सकते हैं। दोस्तों, हाल ही में नई दिल्ली के चार police station में स्वस्थ भोजन देने की एक प्रक्रिया जो है उसको शुरू किया गया है। अब police station की कैंटीन में एक हेल्दी मील जो है वो दिया जाएगा। इस बात को सर्टिफाई किया गया है। जो पुलिस पर्सनल है, जो उन police station में नियुक्त हैं, उनके लिए एक स्वस्थ भोजन की आ, का पूरा का पूरा प्रबंध जो है वो कैंटीन के अंदर किया जा रहा है। विस्तार से इस पूरे के पूरे विषय पे चर्चा करेंगे। कौन से वो police station है, किसको हम हेल्दी मील कहेंगे और किस इकाई के द्वारा ये पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। दोस्तों, अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, 2022 के UPSC exam को टारगेट करते हुए study I Q dot com या studyIQ की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स शुरू किया गया है। इस कोर्स में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत शानदार बनाएं। तो अपने आप का पहला एक इनिशिएटिव जिसको नाम दिया गया ईट राइट कैंपस। इस ईट राइट कैंपस के तहत जो food safety and standards authority of India है, एफएसएसएआई जिसे कहा जाता है, एफएसएसएआई का प्रयास है कि न्यूट्रिशियस food लोगों को दिया जा सके। इसके तहत अलग-अलग संस्थान जो हैं, चाहे आ, police station हो, जेल्स हो या अन्य कोई कैंपसेस हो, वहां पर मिलने वाला भोजन, जो वहां की मेस या कैंटीन में भोजन मिलता है, उसको इस तरीके से बनाया जाए कि उसमें एक न्यूट्रिशियस वैल्यू जो है वो मौजूद रहे, न्यूट्रिशियस और होलसम मीट जो है वो लोगों को दिए जा सके। और इसी दिशा में नई दिल्ली के अंतर्गत चार पुलिस थानों की कैंटीन में ईट राइट कैंपस इनिशिएटिव को शुरू किया गया है, जिसके तहत अब न्यूट्रिशियस food, जिसको एफएसएसएआई न्यूट्रिशियस मानता है, वो खाना जो है वो पुलिस कर्मियों को इन canteens में दिया जाएगा। ये चार police station कौन से हैं? पहली बार police station की कैटेगरी में किसी को ये सर्टिफिकेशन जो मिला है कि इन canteens में, इन police station की canteens में होलसम मील, न्यूट्रिशियस food जो है वो मिलता है। तो ये एक बेंचमार्क इन चार police station द्वारा सेट किया गया है। कौन से हैं ये चार police station? Barakhamba road police station, Tilak Marg police station, Connaught Place police station और मंदिर मार्ग police station. ये चार पुलिस थाने जो दिल्ली पुलिस के हैं, नई दिल्ली के अंदर आते हैं, वहां पर अब इस प्रकार का सर्टिफाइड food जो है वो प्रोवाइड कराया जाएगा। तो यहां पर हमें समझना होगा क्या है ये ईट राइट इंडिया, क्या मतलब है।
न्यूट्रिशियस food का, होलसम food का। तो ईट राइट इंडिया एक कैंपेन है जिसकी टैगलाइन है सही भोजन बेहतरीन जीवन, यानी कि एक स्वस्थ जीवन, एक बेहतरीन जीवन को व्यतीत करने के लिए भोजन जो है उसका सही होना बहुत जरूरी है। आप जानते हैं जिस तरीके से हमारी लाइफ जो है वो चेंज होती जा रही है, हम लोग बहुत ज्यादा निर्भर हो गए हैं फास्ट food के ऊपर। रेडी टू ईट food हमको मिल जाता है। मैक्सिमम लोग इस बात से एग्री करेंगे कि आप बहुत बार ऐसा होता है कि आप फास्ट food खाना नहीं चाहते, लेकिन इट बिकम्स योर कंपल्शन, क्योंकि आपको जल्दी है, आपको फटाफट कुछ हैंडी अपने हाथ में पकड़ना है, जो एक बर्गर हो सकता है, एक सैंडविच हो सकता है, उसको आप फटाफट खाते हुए भागते हुए अपने काम के लिए निकलते हैं। तो समय को देखते हुए, समय की टाइम कॉन्स्टेंट आपके ऊपर रहता है, रेडिली अवेलेबल होता है, इस वजह से हमारा पूरा का पूरा जो तरीका है जीवन व्यतीत करने का, उसमें हमारी ईटिंग हैबिट्स जो है उसमें बहुत ज्यादा बदलाव आ चुका है, जो कहीं ना कहीं health के लिए सही नहीं है। तो इसी दिशा में ईट राइट इंडिया इनिशिएटिव FSSAI द्वारा शुरू किया गया है। क्या है ये ईट राइट इंडिया इनिशिएटिव? तो FSSAI ने ईट राइट मूवमेंट को शुरू किया था जुलाई 2018 में। उद्देश्य यह था कि भारत में जो पब्लिक health है, सार्वजनिक स्वास्थ्य, यानी कि देश के आम नागरिकों का स्वास्थ्य जो है उसको बेहतर बनाया जाए and combat negative nutritional trends. Negative nutritional trends यानी कि जहां पर हम ऐसे एडिबल आइटम्स का इंटेक कर रहे थे जो हमारे स्वास्थ्य के लिए सही नहीं है। इस वजह से बहुत सारी लाइफस्टाइल डिजीजेस, लाइफस्टाइल डिजीजेस क्या होती हैं, जो हमारे जीवन शैली के कारण बीमारियां आ रही हैं, यानी कि हमने फिजिकल एक्टिविटी कम कर दी। आज मैक्सिमम जनरेशन जो है वो अपना ज्यादातर समय बैठ करके लैपटॉप पे, चेयर टेबल पे काम करते हुए बिताती है, यानी कि हमारी फिजिकल एक्टिविटी जो है वो ना के बराबर हो गई है। तो ये क्या है, ये लाइफस्टाइल चेंज है और इस चेंज इन लाइफस्टाइल की वजह से बहुत सारी बीमारियां जो है वो पनप रही हैं। इन बीमारियों से बचने के लिए इस तरीके के इनिशिएटिव इंपॉर्टेंट थे जहां पर हम healthy food जो है वो लोगों को दे पाए। तो उद्देश्य ये था a large scale effort to transform country's food system. देश के अंदर सभी भारतीयों को सुरक्षित और स्वस्थ भोजन सुनिश्चित करने के लिए पूरी की पूरी खाद्य प्रणाली को जो है वो बदलने का प्रयास FSSAI द्वारा किया गया है इस ईट राइट इंडिया मूवमेंट के तहत। अब क्यों, यही तो समझ में आया कि हमें खाना जो है न्यूट्रिशियस वैल्यू के साथ आ, सही ढंग से खाना है, जिसको ईट राइट मूवमेंट का नाम दिया गया। जरूरत क्या थी इसकी, what was the need for such initiative? दरअसल एक स्वस्थ जीवन के लिए सेफ food, healthy diet बहुत जरूरी है और साथ ही साथ इंडिया में हाई बर्डन है ऑफ food बॉर्न डिजीज। भारत के अंदर बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जो इस वजह से होती हैं क्योंकि हमारा भोजन जो है वो सही नहीं है, हम सुरक्षित भोजन नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से बहुत सारी ऐसी बीमारियां हमें हो रही हैं, लोगों को के अंदर देखी जा रही हैं जो खाने, सही खाना खाने की वजह से नहीं है। इसमें अंडर nutrition आता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी आता है, growing incidence of obesity and non communicable diseases like hypertension, diabetes and heart related disease.
मोटापा जो है वो सबसे गंभीर समस्या बनती जा रही है। क्यों? हमारा लाइफस्टाइल इस तरीके का हो गया, हम जो खा रहे हैं उसमें या तो माइक्रो कंटेंट की माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है या वो प्रॉपर तरीके से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है क्योंकि उसको डाइजेस्ट करने के लिए पर्याप्त मात्रा में हम फिजिकल एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं। लाइफस्टाइल हमारा इस तरीके का हो गया है जिस वजह से सबसे पहले तो ओबेसिटी की प्रॉब्लम आती है, मोटापा होता है और उसके साथ में बहुत सारी एसोसिएटेड नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज, आप जानते हैं hypertension, diabetes, heart related diseases, ये मोटापे से ग्रस्त लोगों में सबसे ज्यादा देखने को मिलती हैं। तो इस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही थी। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी विडंबना है देश में कि एक तरफ 196 मिलियन इंडियंस ऐसे हैं जो अंडर नरिश्ड हैं, जो कुपोषण का शिकार हैं, जिनको जितने पौष्टिक तत्व उनके शरीर को चाहिए वो नहीं मिल पा रहे। वहीं दूसरी ओर 135 मिलियन लोग ऐसे हैं जो मोटापे से परेशान हैं, जहां जिनके अंदर ओबेसिटी की प्रॉब्लम है, अधिक वजन की समस्या है। तो दोनों ही चीजें जो है वो पैरेलली एग्जिस्ट कर रहे हैं। एक तरफ एक बड़ा ग्रुप 196 मिलियन लोगों का ग्रुप ऐसा है जो अपनी जरूरत से कम पौष्टिक आहार खा रहे हैं, जबकि दूसरी ओर 135 मिलियन लोग ऐसे हैं जो अपनी जरूरत से इतना ज्यादा खा रहे हैं कि वो ओबेसिटी का, मोटापे का शिकार हो रहे हैं। और ये ओबेसिटी, मोटापा जो है वो हाई ब्लड प्रेशर को, हार्ट डिजीज को, मधुमेह आदि बीमारियों को जन्म दे रहा है। तो यहां पर इस समस्या की जड़ में जब जाकर के देखा गया तो पता चला कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो सही ढंग से खा, खाना जो है वो नहीं खाना या खाने में पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिशियस फूड नहीं लेने के कारण हो रही थी। तो इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए सरकार इनिशिएटिव लेकर के एफएसएसएआई ने इस मिशन को शुरू किया। मिशन का उद्देश्य है making certain that residents of nation are supplied nutritious meal. देश के जितने भी नागरिक हैं इस बात को सुनिश्चित किया जाए कि देश के हर नागरिक को पर्याप्त मात्रा में पौष्टिक भोजन जो है वो मिल सके, जिस वजह से जो बर्डन है लाइफस्टाइल रिलेटेड एलिमेंट्स का, आप देखिए अगर हम सही ढंग से खाना खाएंगे तो ओबेसिटी, हाइपरटेंशन आदि समस्याएं हमको नहीं होंगी। तो जो ज्यादा वजन वाले लोग हैं उनकी समस्या इससे हल हो सकती है। प्लस जब हम आ, सही वैल्यू के साथ में न्यूट्रिएंट्स जो है वो लेते हैं तो इससे कुपोषण की समस्या जो है, अंडर नरिशमेंट जो है वो भी हल होगी। तो दोनों ही टाइप ऑफ जो यहाँ पर ग्रुप ऑफ पीपल हैं या आ, लोग हैं जो अलग अलग समस्याओं से, चाहे वो कुपोषण की हो चाहे ओबेसिटी की, उनसे जूझ रहे थे, उनको हम काफी ज्यादा मदद कर सकते हैं। तो इसके तहत ही ये इनिशिएटिव शुरू किया गया था। और वो ऐसे संस्थान जो इस तरीके का न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड करते हैं लोगों को, उनको ईट प्रॉपर टैग दिया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि दिल्ली पुलिस के चार police station की कैंटीन को ईट प्रॉपर टैग मिल गया है, यानी कि ये इस बात को सुनिश्चित करता है कि कोई भी व्यक्ति उस कैंटीन में जाकर के जब खाना खाता है तो वो इस बात से इंश्योर हो सकता है कि उसको स्वस्थ न्यूट्रिशियस फूड दिया जा रहा है। तो हर एक संस्थान की जो फूड आइटम्स प्रोवाइड करते हैं उनकी कोशिश ये होगी कि उनके भी इंस्टीट्यूशन को, उनके भी आउटलेट को ईट प्रॉपर टैग दिया जाए। तो कैसे ये ईट प्रॉपर टैग प्राप्त किया जा सकता है?
एक मैंडेटरी प्रीलिमिनरी ऑडिट होता है जब जहाँ भी आप इस तरीके का टैग जो है वो हासिल करना चाहते हैं, जो भी आपका आउटलेट है वहाँ पर एक प्रीलिमिनरी ऑडिट जो है वो किया जाएगा of the campus and figuring out any gaps in cooking and hygiene. एक टीम जो है वो यहाँ पर एफएसएसएआई की ओर से आएगी जो आकर के ऑडिट करेगी, यानी कि जो आके इंक्वायरी करेगी कि क्या आपके आउटलेट में खाना सही ढंग से बन रहा है, चाहे उसको बनाने की विधि हो, चाहे उसमें हाइजीन का ध्यान रखा जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो प्रीलिमिनरी बेसिस पे इस तरीके का ऑडिट जो है वो किया जाएगा। A staff of Delhi Police New Delhi district took up the duty of incorporating the scheme of scheme at their police stations with the intent to present wholesome and dietary diet to its personnel. Delhi police के अधिकारियों द्वारा ये इनिशिएटिव जो है इसको लिया गया कि अपने कर्मियों को, अपने पुलिस कर्मियों को थानों के अंदर सही ढंग से खाना मिल सके, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए उन्होंने ये पूरा का पूरा प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया, क्योंकि पुलिस की ड्यूटी जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट ड्यूटी जो है वो मानी जाती है। ऐसे में उनको एक स्वस्थ जीवन मिलना चाहिए जिसकी मदद से वो अच्छे से अपनी ड्यूटी कर पाए। Police officers stated that the first motive behind taking over the initiative was the welfare of all personnel. Police अधिकारियों का कहना था कि अपने सारे के सारे पुलिस कर्मियों के कल्याण के लिए, उनके बेहतर स्वास्थ्य के लिए इस प्रोग्राम को टेकअप किया गया था। पुलिस पर्सनल की, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, उनकी काफी ज्यादा डिफिकल्ट ड्यूटी होती है। They have to face tough challenges throughout their duties and ऐसा देखा जा रहा था कि पुलिसकर्मी बार-बार बीमार पड़ रहे थे क्योंकि उनको घंटों घरों से बाहर, घरों से दूर रहना पड़ता था, जहाँ वो मजबूर होते थे लोकल आउटलेट से खाना खाने में, जो कि अनहाइजीनिक होता था, जिससे उनके स्वास्थ्य पे गहरा असर पड़ता था और बार-बार ये लोग बीमार पड़ते थे और कई बार तो काफी ज्यादा गंभीर बीमारियों से भी इनको जूझना पड़ सकता था। तो ऐसी समस्याओं को हल करने के लिए अब स्वस्थ भोजन, न्यूट्रिशियस food उनके कैंपस में, उनके police station की कैंटीन में उन तक पहुँचाया जाए। दिल्ली सरकार ने डिपार्टमेंट ऑफ, दिल्ली सरकार में जो डिपार्टमेंट ऑफ फूड सेफ्टी है, खाद्य सुरक्षा विभाग है दिल्ली सरकार का, उन्होंने इस ईट राइट इनिशिएटिव को इंप्लीमेंट करने के लिए एक प्रोग्राम बनाया जिसका नाम था सेहतमंद दिल्ली। इसके तहत कोई भी एरिया जो है, कोई भी फूड आउटलेट जो है, उसको ईट राइट कैंपस घोषित किया जा सकता है अगर वो क्राइटेरियाज को फुलफिल करता है। अगर प्रीलिमिनरी ऑडिट में, इंक्वायरी में ये समझ आता है कि उनका खाना बनाने का तरीका और, अ, खाने में इस्तेमाल किए जाने वाले सभी पदार्थ जो है वो हाइजीनिक हैं, तो सेहतमंद दिल्ली प्रोग्राम के तहत उनको ईट राइट कैंपस घोषित किया जा सकता है, जो अल्टीमेटली सभी के लिए एक, अ, मोटिवेशन भी है अन्य फूड आउटलेट्स के लिए कि इस तरीके से न्यूट्रिशियस food अगर वो प्रोवाइड करेंगे तो उनको भी ये टैग दिया जाएगा और साथ ही साथ लोगों के लिए फायदेमंद है क्योंकि अब उनको घर के बाहर भी इस तरीके का पौष्टिक भोजन मिल पाएगा, जिससे ना ही वो कुपोषण का शिकार होंगे और ना ही ओबेसिटी जैसी बीमारियाँ जो हैं उनसे बचने में काफी ज्यादा मदद मिलेगी। तो ये पूरा का पूरा इनिशिएटिव है। ये एक्सरसाइज जो है किस तरीके से सर्टिफिकेशन दी जाएगी, इन्वॉल्व इंफ्रास्ट्रक्चरल चेंजेस, किसी को भी अगर ये सर्टिफिकेशन लेना है तो उसको अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस करनी होंगी, हाइजीन और सैनिटरी प्रैक्टिसेस को इन्वॉल्व करना होगा, यानी कि स्वच्छता प्रथाओं का पालन करना होगा, एसओपीज को फॉलो करना होगा, सफेद साफ बर्तनों का इस्तेमाल करना होगा, अपने किचन स्टाफ को ट्रेन करना होगा और इवन अपनी फूड आइटम्स में, अपने मेन्यू में भी मॉडिफिकेशन करना होगा, ताकि सिर्फ और सिर्फ पौष्टिक आहार लोगों को दिया जा सके और लोग जो है यहां से ज्यादा से ज्यादा मात्रा में अगर यहां पहुंचते हैं तो वो अपने लिए एक healthy diet चुन रहे हैं जो अल्टीमेटली एक स्वस्थ जीवन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। तो ये पूरा का पूरा न्यूज आर्टिकल इसके विषय पे हम बात कर रहे थे क्योंकि हाल ही में दिल्ली पुलिस के चार पुलिस थानों को इस तरीके का सर्टिफिकेशन दिया गया है जहां उनकी मेस या कैंटीन में पौष्टिक भोजन जो है वो अब पुलिसकर्मियों को दिया जाएगा। आई होप हमको विस्तार से ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, study I Q dot com या study iq की ऐप पर 2022 के यूपीएससी एग्जाम को टारगेट करते हुए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स शुरू किया गया है। इस कोर्स में एनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत बेहतर बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।